हेलो गाईज, वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल, या डॉट हिमान सक्से हैं तो गाईज, आज की इस वीडियो में हम टोटली केमरे को लेकर यहाँ पर बात करेंगे, बन प्लस नोटू के अंदर जो एंडोइट 13 का एप.22 का जो अपटेट आया है गाईज, उससे रिल एंडोइट 13 में, तो गाईज, इसको लेकर काफी ज़्यदा आप लोगों मतलब मेरे को बोल रहेते हैं, तो इसलिए मैंना सुचा क्यों ना एक आप लोगों के लिए, कैमरे का फुल रिव्यू में आपको दे दूँ, तो गाईज, अभी हम सब कुछ यहाँ पर ओपन ली, तो को दूस्त हमारे चैनल पर ऐसी interesting विडियो में आपके लिए लाते रहता हूँ, तो गाईज, सबसे पहले हम चलते हैं, कैमरे के अंदर, तो गाईज, सबसे पहले हम आ आजाते हैं, कैमरे के अंदर, आप लोग देख पा रहोंगे, हम कैमरे के अंदर आ चुके हैं, और यहाँ पर आपको पहले 1x और 2x का ratio देखने को मिलता था ठीक है लेकिन guys यहाँ पर आपको 0.6 का भी ratio देखने को मिल रहा होगा तीन ratio में भी हम यहाँ पर use कर सकते हैं 0.6x 1x and 2x तो guys जतना ज़्यादा आप रखेंगे उतना ज़्यादा zoom हो जाएगा ठीक वहीं पर हम portrait में देखें तो portrait में भी 1x और 2x का option देखने को मिल रहा है guys यहाँ पर हम बात करें कि photos के अंदर AI mode आपको देखने को मिल जाता है timer देखने को मिल रहा है भी भी फुल और जो भी आपको ratio रखना है वो आप रख सकते हैं यहाँ पर ratio 1, 4 ratio 3 यहाँ पर कोई भी changes नहीं है aspect ratio के अंदर वहीं हम बात करें कि 50 ampere camera यहाँ पर available है और guys यहाँ पर आप 50 ampere camera रह सकते हैं लेकिन आपका जो aspect ratio है वो automatically होहाँ पर set हो जाएगा 4 ratio 3 का यहाँ आप लोग सभी लोग जानते होंगे तो यहाँ पर आप अगर full ratio रख रहे हैं तो guys यहाँ पर आपका 50 ampere camera यहाँ पर work नहीं करेगा यहाँ पर auto HDR में HDR end दे रखा है आपको auto का section दे रखा है और उसको आप off करके भी रख सकते हैं watermark वेगरा सब कुछ वैसा ही है कुछ भी changes नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि देखिए मैं इस वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करूंगा क्योंकि guys इस वीडियो में आप लोग को मैं सारी information दे रहा हूं जो camera से रिलेटेड है guys वीडियो को लंबी करने से कोई sense नहीं है तो इसलिए मैं आपको बताता जा रहा हूं वहीं पर आपको कई सारे filters देखने को मिल जाएंगे ठीक है जो अपने already पहले से चले आ रहे है guys इसमें मेरे को कोई भी changes देखने को नहीं मिला है वहीं पर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आपका जो भी depth of field है मतलब आप इस ट्रॉंग कर सकते हैं बिक कर सकते हैं बिल देखने को मिल जाते हैं मैं आपको front camera के भी filters दिखा देता हूं तो guys आप लोग देख पा रहा हूंगे मैं front camera में आ चुका हूं यहाँ पर भी आपको कई सारे filters जो already हमें मिल चुके हैं पहले Android 12 के अंदर वही filters हमें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं ठीक है उसके बाद आ कि मैंने बता है था आपको 1080 का फिक्षल और 720 का हम देख सकते हैं और AI mode हमें देखने को मिल जाता है front camera में लेकिन guys मैं इतना सब कुछ बोल रहा हूं और आप लोग सब चीजे समझ रहे हैं मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो Android 12 था जो Android 12 था बापिस समझे आप जो Android 12 वही Android 13 दे रखा है हमारे N1 Plus Note 2 के लिए कोई भी ऐसा additional changes देखने को नहीं मिला है मेरे को अभी तक तो उसका reason क्या है मैं अभी आपको कुछ photos दिखा देता हूं आप लोग देख लीजिए यह without filter back camera से लिया गया photo है और guys इसकी quality आप देख लीजिए आपको समझ जाएंगे ठ औरते हैं तो guys यहाँ पर आप देख लीजिए front camera का photo है वही सब कुछ है जो हमारे Android 12 के अंदर अल्रेडी दे रखाता तो guys आप लोग देख लीजिए नीचे भी वह आपको blurness, whiteness आपको देखने को मिल जाएगी इस camera में थोड़ा सा मैंने यहाँ पर brightness को increase किया और फिर से photo लिया तो guys थोड़ा सा photo तो clear दिखा मुझे लेकिन नीचे आप देखेंगे वह वाइटनेस फिर भी बनी हुई है वही हमा normal camera से फिर से मैंने चेक किया कोई भी filters वगरा यूज नहीं किया तो guys थोड़ा सा यहाँ पर मैंने brightness को डाउन किया तो थोड़ा सा हलका सा यहाँ पर camera को लेकर तो guys उससे मैं बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं हूँ जो हमारे पास android 12 में था as it is थोड़ा बहुत मैं बोल सकता हूं मुझे से 10 यह 20% changes देखने को मिल रहे हैं guys इससे ज़्यादा changes नहीं है और आप लोग भी मुझे comment करके बताईए बाकी slow motion को लेकर मैं एक proper video quality को लेकर मेरे को यहाँ पर 10-20% से ज्यादा अंतर देखने को नहीं मिला है तो guys आप लोग भी please मुझे comment कीजिए और बाताईए आपके mobile की camera की quality कैसी है OnePlus Note 2 की Android 13 के बाद तो guys थोड़ा सा आप लोग भी अपना video एक share कीजिए और मैं तो आज मेरा पूरा mood बन चुका है कि मै मैं इसको लेकर यहाँ पर OnePlus को रिपोर्ट करूंगा कि guys Android 12 में जो हमें facility दे रखी थे वही Sam to Sam हमें Android 13 के अंदर provide कर दिये तो ऐसा तो नहीं चलेगा क्योंकि जो हमारे पास Android 11 के अंदर जो camera था वो हमें camera वापिस चाहिए क्योंकि यह major update last है Android 13 के बाद 13.1 भी मिलेगा OnePlus Note 2 को करूंगा OnePlus Note 2 को लेकर तो guys इस वीडियो में बस अतना है आप लोग बोल रहे थे camera की quality camera की quality तो मैंना सुचा एक बार क्यों आप मैं बता दूँ आपको कि camera में कोई इतने जदा खास अंतर देखने को नहीं मिला है तो guys मिलता हूं बहुत ऐसी किसी next इंट्रेस्टिंग वीड